अरे यार तुम देख रहे हो यहां पर है ना सर लिखा हुआ है जिससे मुझे चिढ़ है, है ना। तो यहां पर क्या कर रहा था मैं, इसको फूंक मार के हटा रहा था और बना रहा था सुनील भैया। फूंक मारी, फोटो तो उड़ गई और ये सर यहीं रह गया। कोई बात नहीं, यहां पर हम लोग क्या कर देते हैं, लिख देते हैं भैया। लेकिन अब आप लोग सभी सोच रहे होंगे कि सुनील भैया यहां पर आप इसको फूंक क्यों मार रहे थे, क्या रीजन है यहां पे फूंक मारने का? क्योंकि आज हम जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं ये हमारी फूंक से रिलेटेड है। फूंक यानी कुछ बातों में कहीं हम इसकी बातें तो नहीं करने वाले हैं, हवा हवाई है ना, इसकी बातें तो नहीं करने वाले हैं। तो हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं इसके बारे में जिसे हम कहते हैं हवा, जिसे हम कहते हैं वायु, जो हमारे आसपास में है, इसके बारे में आज हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेंटर, आपका बड़ा भाई सुनील भैया, और आप सभी लोगों का स्वागत है physics wallah Little Champs पे। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को और देखते हैं कि हम लोग आज के इस लेक्चर में क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले जो चीज की चर्चा होगी वो होगी is air present everywhere around us और नॉट। क्या हवा हमारे चारों तरफ प्रेजेंट है? पहले हम उसको फील करेंगे कि वो है या नहीं है या वो क्या है। ये भी जो मैंने बोला एक्चुअल में क्या है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। कुछ लोग कहेंगे ज्यादा पढ़े लिखे लोग ये तो फूंक है, रिलेट करेंगे भी मजा आएगा। What is air made up of, हवा किससे बनी हुई है। उसके बाद बात करेंगे how does oxygen become available to the plants and animals, जो आपके कहां पे रह रहे हैं, सॉइल में रह रहे हैं एंड आपके वाटर में रह रहे हैं। एक एक चीज पे डिटेल में चर्चा होगी तो बिल्कुल टेंशन ना लीजिए। और उसके बाद बेटा हम लोग बात करेंगे यहां पर how is the oxygen in the atmosphere replaced, इस चीज के बारे में होगी चर्चा। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। पहले एक चीज पे थॉट देते हैं, है ना, यानी जिसको हम वायु कह रहे हैं या जिसको हम हवा कह रहे हैं, क्या आप में से कोई है जिसने वायु को देखा है? Have you ever seen air? आप में से क्या किसी ने कभी हवा को देखा है? आप कहेंगे सर हमने वायु पुत्र पवन पुत्र हनुमान को देखा है फोटो में, वीडियोस में, है ना, लेकिन हवा को तो नहीं देखा। बहुत बढ़िया, आपने हवा को देखा नहीं है, बट हम हवा को फील करते हैं। क्या करते हैं हम? हवा को फील करते हैं बेटा, हम हवा को परसीव करते हैं। जरूरी नहीं जो चीजें आपको दिखे वही चीजें एग्जिस्ट कर रही हो, कुछ चीजों को आप सेंस करते हैं, परसीव करते हैं, महसूस करते हैं। पंखा चलाते हैं, अगर आप नहा के आए हैं पंखा चलाते हैं तो ठंडा ठंडा लगने लगता है, है ना। या बहुत तेज अगर आंधी आ रही होती है तो पेड़ पत्ते पौधे चीजें हिलने लग रही होती हैं, है ना। तो ये क्या है? ये है हमारी वायु। इसको हम क्या करते हैं, इसको हम सिर्फ, have you ever seen air? No, किसी ने भी नहीं देखा। We can perceive it.
हम क्या कर सकते हैं? We can only perceive it. Perceive का मतलब होता है कि हम उसे सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हैं, हमने उसे देखा नहीं है, किसी ने भी नहीं देखा, we can just feel it. जैसे कि तुम उसको कैसे देख सकते हो उसको, है ना, ये अगर तुमने देखा होगा कि अगर हवा चल रही होती है, इसे हम विंड कहते हैं। टेक्निकली जब ये ऐसे मूव कर रही होती है हवा, यानी जो वायु है जब मूव कर रही होती है तो इसे हम विंड कहते हैं। क्या कहते हैं? विंड कहते हैं। तो तुमने देखा होगा पेड़ ऐसे हो जाते हैं। अब पेड़ अपने आप तो ऐसे होंगे नहीं, कोई चीज तो उनको कर रही होगी, तो तुम्हारे आसपास में जो हवा है वो मूव करती है। ये क्या है, एक तरीके से इसको बोल सकते हैं मूविंग एयर का इफेक्ट है। तो this is basically the effect of moving air. तो इससे हम परसीव कर रहे हैं, हम सेंस कर रहे हैं कि हाँ भाई हवा है, तुम जाके खड़े हो जाओ, ऐसे बाल पीछे जाएँगे, कपड़े पीछे जाएँगे, तुम फील कर पाओगे। तो this is the effect of the moving air, यानी जब हवा मूव करती है, वायु मूव करती है, तो हम उसे महसूस कर पाते हैं। कुछ लोग इसको आगे चल के तुम पढ़ोगे, इसको परसीव्ड मोशन भी कहते हैं। ये एक तरीके का मोशन का प्रकार हो जाता है परसीव्ड मोशन, जिसे आप देख नहीं सकते हैं, बस परसीव कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। अब जैसे कि ये वेदर कॉक होता है, ये क्या होता है बेटा, इसे कहते हैं वेदर कॉक, ठीक है बेटा। ये क्या करता है, ये वेदर कॉक एक डिवाइस है जो विंड की डायरेक्शन को बताता है। क्या बताता है? Tells us the wind direction, tells us the wind direction. जैसे जिस डायरेक्शन में हवा मूव करेगी ये उस डायरेक्शन में मूव कर जाएगा। तो यानी यहाँ पर हम ये जानते हैं कि हवा को हमने देखा नहीं है, nobody has ever seen air, ठीक है ना। एयर क्या होती है? एयर आपकी ट्रांसपेरेंट होती है। पहली प्रॉपर्टी तो आपको ये पता होनी चाहिए मेरे छोटे भाइयों और बहनों, ठीक है। यानी हवा आपकी ट्रांसपेरेंट है, आपको दिखती नहीं है, बस आप उसको महसूस कर सकते हैं। जैसे कि उसका एक एग्जाम्पल जो है ये मैंने आपको बताया, इफेक्ट ऑफ मूविंग एयर। दूसरा एग्जाम्पल है वेदर कॉक, इसको भी आप मूव होते हुए देख सकते हैं, आप परसीव कर सकते हैं। कोई भूत तो नहीं मूव करा रहा, नहीं, हवा मूव करा, मूविंग एयर मूव करा रही है। इस मूविंग एयर को विंड कहते हैं, विंड, ठीक है। तो इसकी पहली प्रॉपर्टी हवा की क्या है कि ये ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। ये क्या है? ये ट्रांसपेरेंट है। क्या आपको ये बेसिक छोटी सी बात मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे समझ में आ रही है क्या कि सुनील भैया यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि हवा क्या है? हवा बेसिकली ट्रांसपेरेंट है, उसे हम देख नहीं सकते हैं और उसे हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं। So we can't see it, we can only perceive it. No, we can only perceive it, we can only perceive it, ठीक है। So have you ever seen it? No, we can only perceive it. तो यहाँ पर लिख देता हूं, थोड़ा और अच्छे से इसको लिख देते हैं, थोड़ा और प्यार से इसको लिख देते हैं प्यारे प्यारे बच्चों के लिए।
We can't, we can't see it, we can only perceive it. हम उसे सिर्फ और सिर्फ परसीव कर सकते हैं। परसीव का मतलब होता है महसूस कर सकते हैं, देख नहीं सकते। I hope मेरे छोटे प्यारे भाई बहनों को ये बेसिक सी बात, ये बेसिक सी चर्चा बहुत क्लियर हो गई है। अब कुछ लोग कहेंगे कि हम तो क्यों माने आपकी बात, हम नहीं मानेंगे आपकी बात, हमको कैसे विश्वास हो आपकी बात का, तो हम तो नहीं मानेंगे, हम तो, अ, एक्सपेरिमेंट करके ही जानेंगे। तो इसका एक शॉर्ट्स वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, है ना। तो ये बहुत बच्चों ने किया होगा बचपन में, मैं तो बहुत करता था, पता नहीं आप लोग करते हैं कि नहीं करते, मैं तो बहुत ज्यादा करता था कि ना पानी के अंदर ऐसे मग्गे को ऐसे उल्टा करके डाल देता, थूक करके बाहर निकालता था। या क्या करता था, प-, मग्गा हो जाता था, उसके अंदर छोटा सा ऐसे पेपर को रख देता था, पूरा बड़ा सा पेपर ऐसे फंसा दिया नीचे और फिर ऐसे करके उल्टा करके उसको डालता था पानी की बाल्टी में, पेपर अंदर से सूखा बाहर आता था। क्यों, क्यों होता था ऐसा? देखिए आपको समझाता हूं। यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पर अगर आप मान लीजिए एक पेपर को रखते हैं, एक एग्जांपल लीजिएगा, इसको आप करके देखिएगा। एक पेपर को आप एक बॉटल में यहां फंसाइए, ध्यान से मेरी बात सुनिए, इसको करिएगा। एक बॉटल में एक पेपर को आप ऐसे फंसाइए या एक मग्गे में एक पेपर को यहां पे आप फंसा दीजिए। आपने क्या कर दिया, एक पेपर को यहां पर फंसा दिया और इसको पूरा ऐसे उल्टा करके आप डालिए, ध्यान से सुनिएगा, ऐसे उल्टा करके आप डालिए, ठीक है। अगर आपने इसको सबसे पहले इंसर्ट किया, इंसर्टेड, ठीक है, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है टेक इट आउट। अब आप क्या देखेंगे, सबसे पहले आपने इस बॉटल को जिसके अंदर पेपर आपने फंसा रखा है, समझ रहे हैं ना, ये बॉटल में आपने यहाँ पे पेपर फंसा रखा है और इसको पानी के अंदर उल्टा ऐसे डाल रहे हैं या मग्गे को ऐसे आप डाल रहे हैं। उसके बाद आप जब बाहर निकालेंगे इसको तो आपका पेपर इज नॉट वेट। अब ये आपको क्या बताता है, ये आपको समझना पड़ेगा। पेपर गीला क्यों नहीं हुआ, पेपर के गीले होने का कारण क्या भाई, पेपर सूखा क्यों है यहां पे? आपको मेरी बात समझ में आ रही है भैया? अपन ने एक बाल्टी ले रखी है, अपन ने एक बॉटल ले रखी है, बॉटल के नीचे अपन ने पेपर फंसा रखा है, उस बॉटल को उल्टा पानी के अंदर डालेंगे और जब बाहर निकालेंगे पेपर आपका सूखा रहेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए मेरे प्यारे बच्चों, क्योंकि यहां पर, यहां पर क्या हो रहा है, water, water can't get inside, यानी यहां पर कुछ तो है, कुछ तो है यहां पे। Why water can't get inside, यानी यहां पर अंदर पानी नहीं जा पा रहा है, पानी अंदर नहीं जा पा रहा है। यहां पे कुछ भरा हुआ है क्या? यहां पर क्या भरा हुआ है? यहां पर कुछ भरा हुआ होगा तभी तो पानी अंदर नहीं जा पा रहा है ना। यहां पे कुछ भरा हुआ होगा, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? यहां पे कुछ भरा हुआ होगा। ये क्या भरा हुआ है खुद बताओ, ये क्या भरा हुआ है? Water can't get inside That space, that space is occupied by air. वो स्पेस किसने ऑक्यूपाई कर रखा है मेरे प्यारे छोटे भाइयों और बहनों? वो हवा ने ऑक्यूपाई कर रखा है। क्या तुम्हें समझ में आ रहा है? उस स्पेस को हवा ने ऑक्यूपाई कर रखा है, उस पर्टिकुलर स्पेस को हवा ने यहां पर ऑक्यूपाई करके रख रखा है, इसीलिए तुम्हारा पानी गीला, इसीलिए तुम्हारा पेपर जो है वो गीला नहीं हुआ। तो क्या तुम्हें प्रूव हो रहा है कि हवा एग्जिस्ट करती है? ठीक है, so now this basically proves that air do exist. ठीक है, ये हो गया आपका सीन नंबर वन। अब सीन सेकंड में हमें क्या करना है, what we have to do in the scene second. ठीक है, सीन सेकंड में अगर आपको देखना है कि हवा एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है, एक तरीके से तो आपने यहां पे प्रूव कर दिया है, आपने पहले तरीके से यहां प्रूव कर दिया है कि पेपर गीला नहीं हुआ क्योंकि पानी अंदर नहीं जा पा रहा था, बिकॉज इस स्पेस को हवा ने ऑक्यूपाई कर रखा था, इसीलिए पानी अंदर नहीं जा रहा था, वो स्पेस एयर ने ऑक्यूपाई कर रखा था। इतना हमें समझ में आ गया। दूसरा तरीका जिससे कि आप महसूस कर सकते हैं कि हवा होती है, आप इस बॉटल को, आपको क्या करना है, आपको सीन टू में क्या करना है, tilt the bottle, tilt the bottle inside water beaker. ठीक है ना, ठीक है ना, जो आपका पानी वाला बीकर है उसके अंदर आप थोड़ा सा इसको ऐसे टिल्ट कर देंगे, तो टिल्ट करने पे आपको क्या मिलेगा कि यहां पर पानी तो अंदर जा रहा है, ये तो पानी है, और यहां पर आपको क्या दिखेंगे कि ये बबूले बनके, बबल्स बनके बाहर आ रहे हैं, ऐसे बुड़बुड़ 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 आ रहे हैं। ये क्या है बेटा? ये अंदर जो जा रहा है ये तो आपका बेसिकली हो गया पानी, this is nothing but your water. और वाटर किसकी स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है? एयर की स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, तो एयर आपकी बबल्स बनके बाहर आ रही है। ये एयर के बबल्स है, एयर बबल्स बनके बाहर आ रही है। क्या आपको ये छोटी सी इंटरेस्टिंग सी बात समझ में आ रही है मेरे छोटे भाइयों और बहनों? क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? तो यहां पर हमने प्रूव कर दिया that air is present everywhere. यहां का कंक्लूजन क्या है? That air is present everywhere. जैसे कि भगवान हर जगह प्रेजेंट है, वैसे ही हवा हर जगह प्रेजेंट है। Air is present everywhere. समझ में आ गई मेरी बात? क्लियर हो रही है क्या? ये दो सीन्स के थ्रू क्लियर हो रही है क्या? घर पे जाके एक्सपेरिमेंट करोगे कि नहीं करोगे? मजा आएगा कि नहीं आएगा? बता दो फटाफट से। हाँ जी भैया बहुत मजा आएगा। तो बस मजे के लिए ही करना था ये हमें। आई होप ये आपको समझ में आ रहा है। मैं इसलिए साइड हट जाता हूं ताकि अगर आपको नोट करना है तो आप नोट भी कर सकते हैं, आपको दिक्कत ना आए। ठीक है प्यारे बच्चों? ठीक है सुनील भैया, कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलते हैं। <clears throat> ऑल राइट, तो is air present everywhere around us? अब तो हमें पता है कि हवा जो है वो हर जगह प्रेजेंट है। So air is present everywhere around us. It is one of the reasons that life is possible on the earth as living beings need it to breathe. हमें सांस लेने के लिए भी हवा की जरूरत है। अगर आपने कभी बाल हनुमान मूवी देखी है तो आपने वहां पे एक चीज नोट करी होगी कि जब बजरंगबली भगवान, है ना, कहते हैं ना, जुग सहस्त्र जोजन पर भानु लीलियो ताही मधुर फल जानू, हनुमान भगवान सूर्य को पका हुआ आम समझ के उसे खाने के लिए चले जाते हैं, और जब उसे खाने वाले होते हैं तो बीच में इंद्र भगवान आ जाते हैं। इंद्र भगवान अपने वज्र से उन पे वार करते हैं और वो धरती पे आके गिरते हैं। अब होते वायु के पुत्र हैं, पवन के पुत्र हैं, तो पवन पुत्र जो हैं वो पवन यानी वायु देवता गुस्सा हो जाता है कि मेरे बेटे को किसने मारा, तो वो अपने बच्चे के पास जाते हैं और वो क्या करते हैं, सारी की सारी हवा खींच लेते हैं। तो धरती के ऊपर सारे ऑर्गेनिजम्स मरने लग जाते हैं, प्लांट्स मरने लग जाते हैं, है ना। तो ये एक छोटी सी बात से हम रिलेट कर पा रहे हैं कि air is very important for the survival of all the living beings on earth. ये हमें समझ में आ रहा है, ठीक है ना, क्योंकि इससे ये हम सांस लेते हैं ना। अभी मैं बताऊंगा कि सांस जब लेते हैं, जो ब्रीदिंग हम करते हैं, सांस लेते हैं, उसमें कौन सा कंपोनेंट हमारी बॉडी में इस्तेमाल होता है। पर वो हवा का ही पार्ट है, वायु का ही पार्ट है। वायु हमारे लिए जीवा जिंदा रहने के लिए या जीवित रहने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ये आपको समझ में आ रहा है। और भी बहुत सारी चीजों में जरूरी है। देखो ये तुम्हारे बलून्स में तुम हवा फुलाते हो, जो बड़े वाले बलून्स हैं, हॉट एयर बलून्स, उनमें भी हवा का ही कमाल है, ठीक है। उसके बाद बर्निंग के लिए भी हवा की जरूरत है। इसमें कौन सा कंपोनेंट की जरूरत होती है हवा के, उसकी मैं बात करूंगा आप लोगों से, पर हवा की जरूरत होती है बर्निंग के लिए। उसके बाद आपकी जो चिड़िया, जो भी चिड़ियाएं होती हैं, जो बड़े-बड़े पक्षी हैं, जो भी हैं, वो उड़ते किसकी वजह से हैं? एयर की वजह से। याद रखिए, अगर हवा नहीं होगी तो हवा में उड़ भी नहीं पाएंगे, ठीक है। और air is needed for the adventure activities such as parachuting. ये जो पैराशूटिंग होती है, पैराग्लाइडिंग होती है, है ना, ये जो भी आपकी एडवेंचरस स्पोर्ट्स होते हैं उसमें हवा का इस्तेमाल किया जाता है। जो पैराशूटिंग है, पैराग्लाइडिंग, इन सब के अंदर आपकी हवा का इस्तेमाल होता है। अगर हवा नहीं होगी तो कोई भी चीज नहीं उड़ेगी। Even aeroplanes fly due to air, birds fly due to air, aeroplanes also. हर कोई भी चीज जो आपको उड़ती हुई दिखाई दे रही है वो हवा की वजह से उड़ रही है मेरे प्यारे बच्चों। इसीलिए हम जब कहते हैं ना कि कोई कहता है कि भैया मैं ही हूं जो हूं, अरे भैया तुम किसी और की वजह से वहां हो। आज कोई उड़ रहा है तो हवा की वजह से उड़ रहा है, हवा गई उड़ना बंद। तो हर चीज में किसी ना किसी का सपोर्ट होता है प्यारे बच्चों। अगर आप एक अच्छे इंसान बनते हैं तो उसमें आपके माँ बाप और आपके टीचर्स का योगदान है, ठीक है प्यारे बच्चों। हाँ जी भैया, समझ में आ रही है बात, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, मजा आ रहा है, लाइफ इज फन।
अब देखिए मैं आपको बताता हूं, इस हवा को तोड़ के देखते हैं कि इस हवा में है क्या। तो पहली चीज आपने सुनील भैया हमें बताई थी कि जो एयर है वो क्या है, आप नोट करेंगे एयर आपकी ट्रांसपेरेंट है। और दूसरी चीज जो बेटा ये क्या है, ये मिक्सचर है। क्या है? मिश्रण है। ये क्या है? मिश्रण है, मिक्सचर ऑफ डिफरेंट गैसेस। अलग अलग गैसेस जो हैं उनका ये आपका क्या है, एक मिश्रण है, एक मिक्सचर है ये आपकी हवा। तो ये जो एयर आपके चारों तरफ जो वायु प्रेजेंट है उसमें बहुत सारी गैसेस का योगदान है बेटा, है ना। आइए देखिए उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके अंदर <clears throat> सबसे ज्यादा है नाइट्रोजन गैस, कितना है? 78.08% आपकी नाइट्रोजन गैस वहां पे प्रेजेंट है। दूसरी बात करते हैं ऑक्सीजन गैस 20.95% आपकी अवेलेबल है। 78.08% नाइट्रोजन है, 20.95% आपकी ऑक्सीजन है। उसके बाद आर्गन आपकी 0.93% है और अदर गैसेस आपकी 0.04% है। उस अदर गैसेस का अगर मैं ब्रेकअप थोड़ा सा बताऊं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस 0.03% है और रेस्ट अदर गैसेस 0.01% है। ध्यान से सुनना, नाइट्रोजन है 78.08%, ऑक्सीजन है 20.95%, उसके बाद आर्गन आती है, आर्गन 0.93% और जो बची हुई गैसेस है वो 0.04% है। इस 0.04% का ब्रेकअप ये कि कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है और rest other gases like helium, krypton, xenon, radon, है ना, ये सारी की सारी जो है 0.01%। ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात? तो कंसंट्रेशन ऑफ गैसेस अगर कोई आपसे पूछता है तो ये नाइट्रोजन का आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ये ऑक्सीजन का फॉर्मूला है O2, आर्गन ऐसे ही रहेगी और ये CO2 का फॉर्मूला है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो प्रेजेंट है वो है nitrogen, that is N2 78.08%, then oxygen 20.95%, then argon gas 0.93%, then उसके बाद आपके पास आती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस 0.03% and rest other gases 0.01% होती है। तो ये हवा के अंदर डिफरेंट गैसेस का एक मिश्रण है। अब इसके अंदर तुम्हारी जो अदर वाली गैसेस है इसके अंदर क्या है, ये जो 0.01%, इसमें क्या भाप भी आती है, वाटर वेपर आती है क्या सुनील भैया? हाँ, वाटर वेपर जो हमने वाटर साइकिल में पढ़ी थी भाप, वो भी इसका एक पार्ट है। भाप जो तुम्हारी वाटर वेपर है वो भी इसका एक पार्ट है, याद रखना इस चीज को। ठीक है, आइए इनके बारे में इंडिविजुअली एक डिस्कशन कर लेते हैं। ऑक्सीजन, तो मैंने आपको बताया था कि हवा हमारे जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है, बताया था ना बेटा। अब उस हवा का जो कंपोनेंट है उसको बोलते हैं ऑक्सीजन। क्या बोलते हैं बेटा? ऑक्सीजन। कोरोना में तुम लोगों ने बहुत बार इस टर्म के बारे में सुना होगा कि ऑक्सीजन हमारे लिए जरूरी है, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की जरूरत पड़ रही है, लोग सांस नहीं ले पा रहे ऑक्सीजन सिलेंडर्स। तो ये ऑक्सीजन गैस है जो हमारे को चाहिए, हमारी बॉडी को, ठीक है। तो oxygen is needed for breathing by all living organisms. This gas also plays a major role in the combustion. तो जो हम चीजों को जला रहे थे ना, उस प्रोसेस को बोला जाता है कंबशन। और कंबशन का एक टाइप होता है बर्निंग, जो तुम लोग बहुत सिनोनिमसली यूज करते हो। तो किसी भी चीज को अगर तुम्हें जलाना है, ध्यान से सुनना, अगर आपको किसी भी चीज को जलाना है तो आपको ऑक्सीजन की जरूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। तो कंबशन में ये क्या करती है, oxygen gas is basically supporter of combustion. Oxygen खुद नहीं जलती है, ये भी आप याद रखिए। एक बात आपको मैं बता देता हूं ऑक्सीजन के लिए, ऑक्सीजन खुद नहीं जलती है, वो जलाने में मदद करती है। मान लीजिए पेपर को जलना है तो पेपर को जलने के लिए ऑक्सीजन गैस की जरूरत पड़ेगी। मान लीजिए लकड़ी को जलना है तो उसको ऑक्सीजन गैस की जरूरत पड़ेगी, लेकिन ऑक्सीजन खुद नहीं जलती है। खुद नहीं जलूंगी मैं, दूसरे को जलाऊंगी, यह है ऑक्सीजन। समझ में आया? ऐसी है, खुद नहीं जलेंगे अपन, अपन दूसरों को जलाएंगे। अपन को जिंदगी ऐसी जीनी है, खुद नहीं जलना, जला देंगे, जला रहे नहीं, बढ़िया। तो it is necessary for breathing by all living organisms. अब यहां ब्रीदिंग में भी एक और टेक्निकल टर्म में बोलूं तो नॉट ब्रीदिंग, रेस्पिरेशन, जो आप आगे पढ़ेंगे। तो ऐसा ना हो कि आप बोले कि सुनील भैया ने हमें बताया नहीं था। देखिए ब्रीदिंग क्या होता है, सांस अंदर लेना और सांस को छोड़ना इज ब्रीदिंग। सांस अंदर लेना और सांस को छोड़ना ब्रीदिंग है। लेकिन ये जब अंदर जाती है, हवा अंदर जाती है, हवा अंदर जाएगी तो उसमें नाइट्रोजन होगा, ऑक्सीजन होगा, बाकी सारी गैसेस होगी, आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड सब जाएगी। बॉडी एक्सेप्ट करती है सिर्फ ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन को लेगी बॉडी के अंदर, फिर जो भी केमिकल रिएक्शंस होगी उन्हें हम बोलेंगे रेस्पिरेशन, ठीक है। और फिर वापस जो हवा बाहर आ जाएगी उसे हम बोलेंगे ब्रीदिंग। तो ब्रीदिंग होती है, फिर रेस्पिरेशन होती है, मतलब सांस का अंदर जाना, ये नाक से हमारी सांस अंदर जाती है, दैट इज ब्रीदिंग, या बाहर आती है, दैट इज ब्रीदिंग। अंदर जाके वो जो भी रिएक्शन करती है उसे बोलते हैं रेस्पिरेशन, और जो रिएक्शन करती है उसे बेसिकली बोलते हैं ऑक्सीजन गैस, ठीक है। समझ में आ गई मेरी बात? ये बेसिक सी बात समझ में आ गई। तो यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑक्सीजन जो है that is basically a supporter of combustion, खुद नहीं जलती है, जलाती है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, supporter of combustion but not combustible. Not combustible का मतलब क्या हो गया, एक टेक्निकल टर्म हो गया, यानी खुद नहीं जलेगी। कंबस्टिबल का मतलब जो खुद जल जाए। This is not combustible but a supporter of combustion, सामने वाले को जलाएगी, खुद नहीं जलेगी, ठीक है। ये ऑक्सीजन गैस है, है ना।
उसके बाद वाटर वेपर, अब ये भी एक कंपोनेंट हो जाएगा। ये अदर जो गैसेस थी, अदर गैसेस 0.01% में, ये उसका पार्ट है। So when water, when air comes in contact with a cool surface, it condenses and drops of water appear on the cool surface is present is important for the water cycle in nature. अब ये तुम पहले भी पढ़ चुके हो, मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूँ लास्ट चैप्टर के अंदर कि पानी तुम्हारा भाप बनके, वाटर जो होता है वाटर वेपर बनके एटमॉस्फेयर में ऊपर जाता है, ठंडा होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स बनती हैं एंड देन इट फॉल्स, जिसको प्रेसिपिटेशन कहते हैं। तो इवेपोरेशन होता है, पानी का भाप बनना, वो भाप ठंडी होके फिर से पानी बनती है, इसको कंडेंसेशन बोलते हैं, और फिर वो पानी बन के बरसती है, इसको प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। तो मैं पढ़ा चुका हूं मैं, ठीक है। तो ये वाटर वेपर हो गई। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कंसंट्रेशन कितना है, 0.03% का कंसंट्रेशन है, ठीक है। तो plants and animals consume oxygen for respiration and produce carbon dioxide gas. ध्यान से सुनना, इस मतलब इसका क्या टर्म है। देखो प्लांट्स जो हैं, ठीक है, प्लांट्स क्या करते हैं, एक इंपॉर्टेंट बात, ठीक है ना, वो करते हैं फोटोसिंथेसिस। ध्यान से सुनना बेटा, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, फोटोसिंथेसिस, ठीक है बेटा। फोटोसिंथेसिस का मतलब क्या होता है बेटा, फोटो का मतलब होता है सनलाइट, ठीक है, और सिंथेसिस का मतलब होता है किसी चीज का, किसी चीज का क्रिएशन या फिर प्रोडक्शन, ठीक है। तो यहां पर प्लांट्स किस चीज का क्रिएशन या फिर प्रोडक्शन करते हैं, ये करते हैं अपने फूड का क्रिएशन और प्रोडक्शन। और ये फूड और कुछ नहीं होता, बट इसको बेसिकली हम कहते हैं ग्लूकोज। इतना आप याद रखिए टर्म को, ठीक है बेटा। थोड़ा सा नया लग रहा होगा लेकिन इंपॉर्टेंट है। अब ध्यान से सुनिए, प्लांट्स क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। आप आगे केमोसिंथेसिस भी पढ़ेंगे, केमिकल सिंथेसिस, अभी फोटोसिंथेसिस यानी कि सनलाइट की प्रेजेंस में खाना बनाना। तो सनलाइट की प्रेजेंस में ये लोग क्रिएशन या प्रोडक्शन करते हैं अपने खाने का, जिसे हम बोलते हैं ग्लूकोज। अलॉन्ग विद ग्लूकोज ये क्या प्रोड्यूस करते हैं, अलॉन्ग विद ग्लूकोज क्या प्रोड्यूस करते हैं, कैसे होता है, ये मैं आपको यहां पे बताता हूं। देखिए तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है उसको लेते हैं, ध्यान से सुनना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्लस ये लोग लेते हैं वाटर को, पा-, पेड़ को पानी मिलेगा, रूट से पानी एब्जॉर्ब कर लेगा ना बेटा, तो पानी ले लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस ले लेगा एटमॉस्फेयर से, ऊपर से सनलाइट इसको चाहिए, और प्लांट्स में ग्रीन पिगमेंट होता है जिसको बोलते हैं क्लोरोफिल, ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है, तो ये बनाता है फिर अपना खाना, दैट इज ग्लूकोज, प्लस बेटा बना लेते हैं ये लोग ऑक्सीजन गैस, ठीक है, समझ में आ गई मेरी बात। तो इस तरीके से यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस आपकी इंपॉर्टेंट है, इसको बेसिकली हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस। अब मैंने आपको बहुत शॉर्ट और ब्रीफ में ये बना दिया प्रोसेस, ये आपका फोटोसिंथेसिस।
ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस और पानी, पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ले लेते हैं, पानी को ले लेते हैं और सूरज की रोशनी और क्लोरोफिल जो उनमें प्रेजेंट है इसके प्रेजेंस में अपना खाना बनाते हैं, दैट इज ग्लूकोज, और साथ में रिलीज करते हैं ऑक्सीजन गैस। अब ये जो ऑक्सीजन गैस है इसको कौन यूज करता है, animals consume oxygen for respiration. देखिए रेस्पिरेशन टर्म आ गया यहां पर, इसीलिए मैं बोल रहा था कि रेस्पिरेशन इंपॉर्टेंट है। तो ये वाला डिफरेंस भी मैं यहां पे लिख देता हूं, ब्रीदिंग का, ये आप क्लास 7th में पढ़ेंगे, inhale and exhale of air. और रेस्पिरेशन का मतलब क्या है, रेस्पिरेशन का मतलब using oxygen to break glucose to give energy. अब देखिए रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग का डिफरेंस एक बार और क्लियर कर लेते हैं। सांस लेना और सांस छोड़ना ब्रीदिंग है, बहुत लेमन टर्म्स में, बहुत आसान शब्दों में मैं आपको बता रहा हूं, कोई टेक्निकल टर्म यूज करे बिना। और रेस्पिरेशन क्या है, तो आपकी बॉडी में जो भी आप खाना खाते हैं वो एक तरीके से आपका फाइनल फॉर्म में जो स्टोर होता है उसको बोलते हैं ग्लूकोज। तो ये जो आपने सांस अंदर ली उसमें जो ऑक्सीजन है उस ग्लूकोज के साथ रिएक्शन करके हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है, हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है। ये आपका प्रोसेस कहलाता है रेस्पिरेशन। ये आपको इंपॉर्टेंट है, आपको नोट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहां पर अगर हम यहां पर बात करें तो ये वाली चीज क्या है, animals consume oxygen for respiration, plants also consume it. अब आप बोलेंगे सर प्लांट्स तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ले रहे हैं, सर प्लांट्स तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर लेके खाना बना रहे हैं, तो यहां पर ऑक्सीजन क्यों लेंगे? देखो प्लांट्स भी रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए कहते हैं कि रात को पेड़ के नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये खाना कब बनाएगा, ये खाना बनाता है सूर्य की रोशनी में खाना बनाता है। सूर्य की रोशनी नहीं होगी तो ये भी क्या कर रहा है, ऑक्सीजन लेगा अपनी बॉडी के अंदर, अपने ग्लूकोज को तोड़ेगा और प्रोडक्ट क्या बनाएगा, ये प्रोडक्ट बना देगा, ठीक है। रात को वो भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं, ठीक है। हल्की हल्की कहानी समझ में आ रही है क्या कि हम लोग जैसे सांस लेते हैं तो क्या होता है, हम लोग जब सांस लेते हैं हवा अंदर जाती है और हवा को हम छोड़ते हैं, ये ब्रीदिंग है। अंदर जाने के बाद वो ग्लूकोज को तोड़ती है, ऑक्सीजन और ग्लूकोज का रिएक्शन होता है। ये रिएक्शन एक तरीके से उल्टी हो जाती है, ये रिएक्शन एक तरीके से उल्टी हो जाती है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन का रिएक्शन होता है और वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है, साथ में एनर्जी भी मिलती है जिस वजह से रिएक्शन होती है। और प्लांट्स क्या करते हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस एटमॉस्फेयर में है, ध्यान से सुनना, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस एटमॉस्फेयर में है उसको लेते हैं, पानी को लेते हैं, सनलाइट के प्रेजेंस पर, क्लोरोफिल के प्रेजेंस पे ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाते हैं। ये ऑक्सीजन फिर हमें मिलती है। एक तरीके से प्लांट्स ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं, प्लांट्स ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं, ये छोड़ते हैं हम लेते हैं, ये छोड़ते हैं हम लेते हैं, ऐसा।
ठीक है, तो इसीलिए कहते हैं पेड़ लगाने चाहिए, बिकॉज पेड़ों से ऑक्सीजन आ रही है ना। पेड़ अगर नहीं लगाएंगे तो ऑक्सीजन कहां से आएगी? पेड़ खाना बनाते हैं खुद का। पेड़ क्या करते हैं, ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करके ऑक्सीजन को जनरेट करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस ले लेते हैं, वाटर को ले लेते हैं, सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में ग्लूकोज खुद का खाना और ऑक्सीजन बनाते हैं, ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं, फिर ये ऑक्सीजन को हम ले लेते हैं और हमारी बॉडी में रेस्पिरेशन होता है। उस रेस्पिरेशन में क्या रिएक्शन होती है? हमारी बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज प्रेजेंट है वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करके water plus carbon dioxide gas plus energy generate करता है। इसकी रिएक्शन लिखना चाहो तो यहां लिख सकते हो, थोड़ा एडवांस हो जा रहा है पर स्टिल चलो तुमको बता देता हूं मैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कुछ इस तरीके से रिएक्शन करते हैं कि glucose plus oxygen will give carbon dioxide gas, ये बाहर निकलती है, साथ में आपका वाटर वेपर प्लस ये जनरेट करता है एनर्जी जो हमारी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये रिएक्शन होती है। थोड़ा एडवांस कंसेप्ट हो गया, लेकिन अब आपके पास एक क्लियर पिक्चर है, आपको रटने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आइए नाइट्रोजन गैस। अब नाइट्रोजन गैस वो गैस है जो सबसे ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, लेकिन ये कंबशन को सपोर्ट नहीं करती है अभी के लिए। अभी के लिए एप्लीकेबल फॉर दिस ग्रेड, मैं अभी से लिख देता हूं, this is applicable for your grade, it is not a supporter of combustion, ये हमें याद रखना है। It is also filled in the chips packet to, uh, avoid the spoiling of the food items present in the packet. तो तुम्हें दिखता है कि लेस का पैकेट होता है उसमें बिल्कुल हवा भरी हुई होती है, बिल्कुल हवा भरी हुई होती है, तुम कहते हो यार क्या है, तो हवा भी निकली, चिप्स तो निकली नहीं रही है यार, तो वो नाइट्रोजन भरी हुई होती है, बिकॉज नाइट्रोजन जो है वो एक अनरिएक्टिव गैस है। कैसी गैस है बेटा? एक अनरिएक्टिव गैस है। और ये अनरिएक्टिव गैस होने की वजह से क्या है, खाने को बिल्कुल वैसा ही रखती है जैसा खाना होना चाहिए। तो अगर मेरे को चिप्स को खराब नहीं होने देना है, मेरी जो चिप्स है वो बिल्कुल हमेशा वैसी ही रहे, तो मैं पैकेट में जब बंद करता हूं तो अगर ऑक्सीजन डाल दूंगा तो रिएक्ट करके खराब कर देगी, नाइट्रोजन डाल देता हूं, नाइट्रोजन अनरिएक्टिव है, उस खाने की चीज से रिएक्ट ही नहीं करती, तो खाना बिल्कुल वैसा का वैसा पड़ा रहता है। ये इंपॉर्टेंट बात, ठीक है ना। चलो अब डस्ट एंड स्मोक के बारे में बात करते हैं। अब ये भी एयर के कंपोनेंट्स माने जाते हैं, these are also considered to be the components of air. तो डस्ट और स्मोक, अब देखो स्मोक जो होता है वो क्या होता है। अब आप जब फ्यूल्स को जलाते हैं, ये बर्निंग मैंने बताया, क्या बताया आपको, ये बर्निंग जो है ये टाइप ऑफ कंबशन है, ठीक है बेटा। क्लास 8 में और डिटेल में मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में। अभी सिर्फ इतना याद रखिए कि ऑक्सीजन की वजह से कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस जलता है। ऑक्सीजन की वजह से, ऑक्सीजन होगी गैस और कोई कंबस्टिबल सब्सटेंस होगा, हम उसको जलाने की कोशिश करेंगे तो वो जल जाएगा।
ऐसा नहीं कि सारी चीजें जल जाएगी, जो कंबस्टिबल होगा वही। अब तुम बोलो मैं पत्थर जला दूं, नहीं जलेगा। तो जो भी कंबस्टिबल सब्सटेंसेस है उनको जलने में ऑक्सीजन मदद करती है, इसे हम कंबशन कहते हैं। और कंबशन का एक टाइप है बर्निंग, ठीक है। थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए, ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए। तो अभी जब हम फ्यूल्स को जलाते हैं तो इससे भी क्या होता है, स्मोक निकलता है, यानी धुआं निकलता है, धुआं निकलता है। अब ये जो धुआं निकलता है इसमें क्या होता है भैया, इसके अंदर आपकी गैसेस होती है, डिफरेंट गैसेस होती हैं, कुछ आपके फाइन डस्ट पार्टिकल्स होते हैं और उसके बाद कुछ अनबर्न्ट सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं जो कि आपके लिए क्या होते हैं, बहुत ज्यादा घातक होते हैं, बहुत ज्यादा हानिकारक होता है ये स्मोक आपके लिए। तो गाड़ियों से जो धुआं निकलता है, अगर आपने कभी देखा हो तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर कुछ गैसेस होती है जो हार्मफुल है हमारे एनवायरनमेंट के लिए, हमारे लिए। उसके अंदर फाइन डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, छोटे छोटे मिट्टी के पार्टिकल्स, जो तुम्हें पता है कभी कभी दिखते हैं जब तुम्हारे घर में सूरज की रोशनी आती है तो वहां पे छोटे छोटे पार्टिकल्स उड़ रहे होते हैं। वो क्या है, वो डस्ट पार्टिकल्स हैं। तो उसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर अगर हम बात करें तो few gases, fine dust particles and unburnt solid particles, यानी ऐसे पार्टिकल्स जो जले नहीं थे, फ्यूल के पार्टिकल्स थे जो जले नहीं और बिना जले ही बाहर आ गए धुएं के साथ, वो पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं। इन अनबर्न्ट सॉलिड पार्टिकल्स को हम केमिस्ट्री की भाषा में कहते हैं सूट। क्या कहते हैं बेटा, सूट। अब इनको तुमने देखा है लेकिन तुम्हें पता नहीं कि तुमने कहां देखा है। ये अनबर्न्ट पार्टिकल्स अगर तुमने देखने हैं तो मोमबत्ती को जला के अपना हाथ ऊपर रख देना थोड़ा सा, तुम्हारा हाथ काला पड़ जाएगा, या हाथ काला पड़ेगा सूट की वजह से। किसकी वजह से? सूट की वजह से तुम्हारा हाथ काला पड़ जाएगा। That is known as the unburnt carbon particles, ठीक है। सो जो फ्यूल तुम जलाते हो उसकी जो बर्निंग करते हो तो उससे धुआं निकलता है, उस धुएं में कुछ हार्मफुल गैसेस हैं, कुछ मिट्टी के सॉलिड डस्ट पार्टिकल्स हैं और कुछ ऐसे पार्टिकल्स हैं फ्यूल के जो जले नहीं हैं। अनबर्न्ट सॉलिड पार्टिकल्स किसके? Unburnt solid particles of fuel, ठीक है। इसको हम सूट भी कहते हैं और ये हमारे लिए बहुत ज्यादा सारी की सारी चीजें क्या हैं, हानिकारक है, हार्मफुल है। ये एक डिजीज कर देते हैं हार्मफुल के, एक मैं एग्जांपल देता हूं, can cause, can cause asthma. अब मैंने ये बताया था इसको एजमा प्रोनाउंस करते हैं, कैसे प्रोनाउंस करते हैं, एजमा, ठीक है, नॉट अस्थमा, एजमा। तो ये एस, एजमा भी कर देता है, ठीक है, एजमा के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बच्चों में वीजिंग कर देता है, बड़ों में एजमा कर देता है, क्रॉनिक लंग डिजीजेस कर सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं तुम्हें यहाँ पे बता देता हूँ, कभी-कभी तुमने अगर देखा हो, कभी-कभी तुमने अगर कभी ऐसे देखा हो कि घर में, घर में सूरज की रोशनी गिरती है तो उसका जो ऐसे पाथ है, क्या तुमने कभी देखा ये, इसका जो ऐसे पाथ है, ये ऐसे ये पाथ दिखता है, ये पाथ दिखने लग जाता है, है ना। और यहाँ पर ऐसे छोटे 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 पार्टिकल्स ऐसे घूम रहे होते हैं। ये डस्ट के पार्टिकल्स हमको दिखते हैं तब, होते तो हैं लेकिन हमको दिखते तब है, दिखता है क्या? तो यहाँ पर ये जो पार्टिकल्स हैं ये क्या है? ये डस्ट पार्टिकल्स हैं। क्या है ये? ये डस्ट पार्टिकल्स हैं। ये डस्ट पार्टिकल्स क्या करते हैं? They interact, interact with light energy and makes, makes its path visible. उसके पाथ को विजिबल बना देते हैं। और इसी को केमिस्ट्री की भाषा में थोड़ा हम आगे चल के इसको डिटेल में पढ़ेंगे, हम लोग इसको टिंडल इफेक्ट कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? Tyndall effect. ये थोड़ा सा आपके लिए एडवांस हो जाएगा, लेकिन आपको नाम पता होना चाहिए। मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, जानबूझ के आपको एडवांस पढ़ा रहा हूँ बेटा। इसको कहते हैं टिंडल इफेक्ट। क्या बोलते हैं बेटा? इसको कहते हैं टिंडल इफेक्ट। तो अगर तुमने कभी देखा हो तो ये जो मिट्टी के पार्टिकल्स, ये हवा का ही पार्ट है। तो क्या होता है कि अगर एक छोटे से होल से सनलाइट आ रही है तो सनलाइट का पाथ दिख जाता है और उसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स ऐसे तैरते हुए नजर आते हैं। वो क्यों होता है? क्योंकि ये पार्टिकल्स उस रोशनी से इंटरैक्ट करते हैं, उसके पाथ को, उसके रास्ते को विजिबल बना देते हैं और खुद को भी विजिबल बना देते हैं। इस प्रोसेस को, इस फिनोमिना को साइंस में टिंडल इफेक्ट कहते हैं। कभी ठंड में अगर तुमने देखा हो, जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो उसमें क्या होता है कि ऐसे, ये देखिए ऐसे ये पाथ जो है ये विजिबल हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है? ये यूजुअली कब होता है? इन विंटर्स, ठीक है। क्या होता है बेटा कि जो आपका टेम्परेचर है, टेम्परेचर क्या हो जाता है? टेम्परेचर डिक्रीज कर जाता है। इस वजह से क्या होता है, आपकी जो बा-, एयर में वाटर वेपर है, वाटर वेपर क्या करेगी? अब बताओ मुझे, वाटर वेपर कंडेंस करेगी ना? अरे पढ़ा चुका हूं ना, वाटर वेपर कंडेंस करके क्या बनाएगी? वाटर वेपर कंडेंस करके क्या बना देगी? वाटर ड्रॉपलेट्स बना देगी, ठीक है ना। वाटर की स्मॉल ड्रॉपलेट्स बना देगी, वाटर ड्रॉपलेट्स। और इसको कुछ लोग ज्यादा पढ़े लिखे लोग क्या बोलते हैं इसको, जल्दी से बताओ। इसको बेसिकली हम कहते हैं इधर फॉग या इधर हम कहते हैं मिस्ट। दोनों सेम है, विजिबिलिटी का डिफरेंस है। मिस्ट में विजिबिलिटी और कम होती है, फॉग में थोड़ी सी ज्यादा होती है, है ना। तो एक तरीके से क्या हो जाता है, कोहरा जिसको तुम बोलते हो वो छा जाता है, है ना। तो जब ठंड पड़ती है, बहुत ज्यादा टेम्परेचर घटता है, तो हवा में जो भाप प्रेजेंट है वो ठंडी होके पानी बनने लगेगी, कंडेंसेशन होगा। ये एयर में क्या करती है, अब जब सनलाइट आएगी तो ये सनलाइट के पाथ को विजिबल बना देगी। क्या बना देगी? Path of sunlight becomes visible. इसको भी क्या बोलेंगे? Path of sunlight, path of sunlight becomes visible. और इसी को प्यारे प्यारे छोटे छोटे भाइयों और बहनों हम क्या कहते हैं, टिंडल इफेक्ट कहते हैं। इसी को टिंडल इफेक्ट हम लोग कहते हैं। तो ये बस तुम्हें मेरे को फील कराना था कि तुम्हारी बुक में भी दे रखा तो तुम्हें थोड़ा अच्छे से फील कराना था, तो मैंने तुम्हें करा दिया अच्छे से फील। तो यहाँ पे path of the light becomes visible just because ये जो डस्ट पार्टिकल्स है ये सनलाइट से इंटरेक्ट करते हैं और उसके पाथ को विजिबल बना देते हैं। अब ऐसा क्यों होता है, क्या होता है, थोड़ा और डिटेल साइंस है, लेकिन अभी तुम्हें इतना पता होना चाहिए कि ये पार्टिकल्स उससे इंटरेक्ट करते हैं और टिंडल इफेक्ट हो जाता है, यानी path of the light becomes visible. यहां पर ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स है ये इंटरेक्ट करती हैं इस सनलाइट से and makes the path of the sunlight becomes visible. Tyndall effect कहलाता है। ठीक है, ऑलराइट। अब देखिए, is oxygen present in water और सॉइल। अब लोग कहते हैं कि भैया हम कैसे मान ले कि जो गैसेस हैं, ऑक्सीजन है या फिर हम बोल सकते हैं नॉर्मली यहां पर कि एयर, ऑक्सीजन या फिर एयर, हम कैसे मान ले कि हवा में air, air and nitrogen, oxygen, carbon dioxide, argon, ये सारी की सारी हम कैसे मान ले कि पानी और सॉइल में प्रेजेंट है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम्हें पानी में डिकोड करना है, पानी में डिकोड करना है तो कैसे करोगे, और मान लो तुम्हें अगर सॉइल में डिकोड करना है तो तुम कैसे करोगे। कुछ भी नहीं करना, एक्सपेरिमेंट करना है, बेसिक सा बहुत सरल सा एक्सपेरिमेंट है। पानी को गर्म करो, पानी को क्या करो तुम बढ़िया से गर्म करो, पानी को क्या करो बहुत बढ़िया तरीके से गर्म करो। क्या तुम्हें यहाँ पे बबल्स देखने के लिए मिलते हैं? छोटे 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 ये बबल्स देखने के लिए मिलते हैं। बबल्स, ये बबल्स किसके हैं भैया? ये बबल्स किसके हैं? एयर के ही तो बबल्स हैं, ठीक है ना। तो जब आप इसको हीट करोगे तो escapes, escapes from water on heating. तो मुझे एक बात बताओ, क्या हवा पानी में प्रेजेंट है कि नहीं है? मेरे को इतनी सी बात बताओ, क्या हवा जो है पानी में प्रेजेंट है कि नहीं है? बिल्कुल है। अगर नहीं होती तो बबूले बन के उड़ता कैसे? बबूले बन के उड़ रही है ना, उड़ रही है, बिल्कुल उड़ रही है सर, बिल्कुल उड़ रही है, हंड्रेड परसेंट उड़ रही है। तो ये क्या है? हवा में तो, पानी के अंदर, पानी के अंदर तो है ही ना, escapes from water on heating. और दूसरा प्रूफ क्या है? चलो ये तो तुम्हारा बेसिक एक्सपेरिमेंटल प्रूफ हो गया। सेकंड, एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स कैसे जिंदा है? एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स यानी जो पानी में रहते हैं ऑर्गेनिज्म, वो कैसे जिंदा है? वो कैसे जिंदा है? जो प्लांट्स और एनिमल्स कैसे जिंदा है? उनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए क्या? बिल्कुल चाहिए। तो plants and aquatic organisms uses dissolved oxygen in water, dissolved oxygen in water for their survival. तो ये दूसरा प्रूफ है कि भाई अगर पानी के अंदर तुम चले जाओ तो भी ऑर्गेनिज्म जिंदा है, तो वो पानी के अंदर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं और इस वजह से वो जिंदा है। ये एक और तुम्हारे पास प्रूफ हो गया, ठीक है। तो अगर पानी के अंदर तुम्हें देखना है कि भैया हवा है कि नहीं, तो उसको पहले हीट करो, बबल्स बनने लग जाएंगे, है ना।
बबल्स बनने लग जाएंगे, ठीक है। तो वो basically it proves that water is present, that air is present inside water. दूसरा होता है कि जो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं ये डिजॉल्व ऑक्सीजन को इस्तेमाल करते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। अगर पानी में हवा नहीं होती, हवा का एक कंपोनेंट है ना ऑक्सीजन, जिससे हम जिंदा रहते हैं, जिससे ऑर्गेनिज्म जिंदा रहते हैं, अगर वो नहीं होता तो पानी में ऑर्गेनिज्म मर जाते ना, लेकिन जिंदा है। हाँ जी भैया, बस यही तो बात है। दूसरा, अगर तुम्हें मिट्टी का देखना है, देखो यार मिट्टी में क्या गेम चलता है, मैं तुमको वो बताता हूं। मिट्टी का गेम क्या है, what is the game of soil. यहां पे सॉइल में अगर तुम्हें देखना है तो तुम क्या करो, आज अपने घर के पास में से एक मिट्टी उठा के लाना, थोड़ी सी कोई भी मिट्टी, जहां पे पेड़ पौधे हो वहां से मिट्टी उठा के लाना, पेड़ पौधे जहां हो वहां से मिट्टी थोड़ी उठा के ले आना, और उसके ऊपर क्या करना, पानी डालना। तुम पता है क्या देखोगे, तुम जैसे ही पानी डालोगे तो तुम देखोगे कि यहां से बबूले बन रहे हैं, बबल्स बन रहे हैं। क्या हो रहा होगा, इनमें से हवा एस्केप करती है, एयर एस्केप्स, इस तरीके से। अगर इस मिट्टी के अंदर हवा नहीं होती तो पानी डालने के बाद बबूले क्यों बन रहे हैं, बबल्स क्यों बन रहे हैं? Air escapes and that's why air escapes, that's why, that's why we see, that's why we see bubbles, है ना। अगर नहीं होते तो भाई कैसे होता वहां, तो that's why we see bubbles. जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि हवा हर जगह प्रेजेंट है, यहां पर भी मिट्टी के अंदर जो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं वो इस तरीके से अपने बिल वगैरह बनाते हैं कि हवा अंदर आ सके, वो पोरस बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पोरस बिल्स बनाते हैं ताकि हवा अंदर आ सके। तो वहां से अगर तुम मिट्टी भी लेके आओगे तो तुम्हें दिख जाएगा कि यार वहां पर हवा के आने जाने की जगह है। जैसे ही तुम पानी डालोगे उसके अंदर से तो बबल्स बन के हवा बाहर निकलेगी, बबूले बन के, क्योंकि जो हवा की जगह थी वो पानी ने ले ली है। यही सेम वजह होती है, तुमने देखा होगा कि जब बारिश पड़ती है तो घर वाले बोलते हैं अरे घर से बाहर मत निकलना, घर से बाहर मत निकलना, क्योंकि जानवर बाहर निकले होंगे, सांप बाहर निकला होगा, अर्थवर्म बाहर निकला होगा, कीड़े बाहर निकले होंगे। वो क्यों निकलते हैं? क्योंकि वो जमीन के अंदर बैठे हुए थे बिल बना के। अब पानी आ गया तो जो जो पे जगह हवा ने ऑक्यूपाई कर रखी थी, यानी जो बिल उन्होंने बना रखा था, वो जो बिल बना रखा था वहां तो हवा ही होगी ना, उस बिल के अंदर या जो छोटे छोटे पोर्स थे, होल्स थे, वो सब पानी से भर जाते हैं। तो इस वजह से वो बेचारे बाहर आ जाते हैं कि भैया अंदर तो पानी आ गया है, हमारा पूरा बिल पानी से भर चुका है, सब जगह जो मिट्टी थी वो पूरी पानी से भर चुकी है, वो बाहर आ जाते हैं। फिर वो मिट्टी सूखती है, बिल सूखता है, फिर वो अंदर चले जाते हैं। समझ में आया? यही रीजन है, ठीक है। तो ये मिट्टी तुम लेके आना, मिट्टी तुम्हें लेगी, इसमें हवा नहीं है, पानी डालना, तो पानी क्या करेगा, उस हवा की जगह को ऑक्यूपाई करेगा और हवा जो है बबल्स बन के निकलने लगेगी। समझ में आया? मजा आया? मजा आया कि नहीं आया? जल्दी आया कि नहीं आया? जल्दी जल्दी बता दो। अरे भैया मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ जी भी आ रहा है, चलो फिर क्या दिक्कत है, आगे चलते हैं। तो how is oxygen in the atmosphere replaced? अब ये तो मैंने तुम्हें बता ही दिया है कि कैसे रिप्लेस होती है, क्या होता है, इस प्रोसेस को पूरा रिवाइज करते हैं, ठीक है।
देखो अब इसको पढ़ो, पूरा साइक्लिक प्रोसेस है, इसको देखते हैं, आ जाओ। तो देखो फोटोसिंथेसिस जब होता है, मैंने तुम्हें क्या बताया फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड्स और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, वाटर को यूज करते हैं, सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाते हैं। एक बार लिख के रिवाइज कर लेते हैं फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस के अंदर होता क्या है, लेट्स रिवाइज। एक बार रिवाइज करते हैं तुम्हें अच्छे से समझ में आएगा कि प्लांट्स क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेते हैं एटमॉस्फेयर से खाना बनाने के लिए, प्लस पानी को लेते हैं in the presence of sunlight and आपका क्लोरोफिल, ये क्या करते हैं, ये बेसिकली प्रोड्यूस करता है अपना खाना, that is basically glucose, plus ये प्रोड्यूस करता है ऑक्सीजन। अब ये जो ऑक्सीजन आ गई यहाँ पे, ये ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं, इस ऑक्सीजन को हम यूज करते हैं फॉर रेस्पिरेशन। अब रेस्पिरेशन के अंदर जो मैंने इक्वेशन बताई थी वो क्या थी, हमारी बॉडी में ग्लूकोज के फॉर्मेट में सब कुछ स्टोर्ड है, ऑक्सीजन हमारी बॉडी में अंदर जाती है और ये क्या बनाती है बेटा, ये बनाती है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, और साथ में क्या बनाती है, ये बनाती है वाटर या वाटर वेपर, प्लस ये बनाती है एनर्जी जो हमारी बॉडी यूज करती है। तो खाना खाने से हमें एनर्जी मिलती है, ये रीजन है। जो भी हम खाना खाते हैं वो डाइजेस्ट होकर ग्लूकोज की फॉर्मेट में रहता है। हम जब सांस लेते हैं, दैट इज ब्रीदिंग, सांस ली हमने, हवा अंदर गई, उसके अंदर ऑक्सीजन था, समझ रहे हो। अब हमने खाना खाया है, खाने का डाइजेशन होता है, ग्लूकोज के फॉर्मेट में स्टोर होता है, हम सांस लेते हैं, ब्रीदिंग करते हैं, हवा अंदर जाती है, उसमें जो ऑक्सीजन है वो हमारे इस ग्लूकोज से इंटरेक्ट करती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाती है, वाटर बनाती है, एनर्जी बनाती है, हमारी बॉडी यूज करती है। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है फिर हमारी बॉडी क्या करती है, बाहर की तरफ थ्रो कर देती है, समझ में आ रहा है, बाहर की तरफ थ्रो करती है। ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस फिर से <coughs> प्लांट्स ले लेते हैं। तो इस तरीके से एक साइक्लिक प्रोसेस हमारे एटमॉस्फेयर में चलता रहता है। क्या आपको ये समझ में आ रहा है प्यारे बच्चों? ये एक साइक्लिक प्रोसेस हमारे इसमें चलता रहता है। और रात के समय में ऐसा नहीं, आप देखो प्लांट्स भी, प्लांट्स फोटोसिंथेसिस भी करते हैं और प्लांट्स रेस्पिरेशन भी करते हैं। रेस्पिरेशन में क्या होगा कि प्लांट्स भी छोड़ी हुई जो ऑक्सीजन है, ऐसा नहीं कि प्लांट्स पूरी ऑक्सीजन खा जाते हैं, जितनी ऑक्सीजन वो छोड़ते हैं उससे बहुत कम लेते हैं, ऑक्सीजन ज्यादा निकालते हैं, ये बहुत कम परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन लेते हैं अपने रेस्पिरेशन के लिए, अपनी बॉडी में ग्लूकोज को तोड़ने के लिए, और फिर carbon dioxide gas plus water plus energy. तो इसीलिए रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वो, ये आप याद रखिए, है ना। चलो, ऐसा नहीं कि दिन में रेस्पिरेशन नहीं करते होंगे, बिल्कुल करते हैं, बट नाइट में आपका क्या होता है कि एक भी परसेंट में फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है, you need to remember this, ठीक है ना। रात में तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है। So what is true, what is not true about air, इसमें से कौन सा सत्य नहीं है हवा के लिए? It makes the windmill rotate, it helps in the movement of aeroplanes, birds can fly due to the presence of air, it has no role in the water cycle.
ठीक है, तो देखो it makes the windmill. अब तुमने देखा होगा विंडमिल, ये विंडमिल क्या होता है भैया? विंडमिल देखा है ऐसा फ्री सा कभी कभी देखा होगा, ऐसे लगा हुआ रहता है, ऐसे झूला टाइप, ये यूँ, ये यूँ और ये यूँ, ये गोल गोल घूमता रहता है। इसका काम क्या है तुम्हें पता है? ये हवा की वजह से, हवा की वजह से ये बेसिकली घूमता है। और ये विंडमिल जो है, ये विंडमिल जो है ये एक तरीके से हमारी मदद करता है इन जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। कैसे? ये जब घूमता है ना तो इसके साथ हम लोग क्या करते हैं, एक जनरेटर को फिक्स कर देते हैं, जो जनरेटर भी घूमता है जिससे बिजली का प्रोडक्शन होता है। तो क्या हवा रोटेट नहीं करती? बिल्कुल करती है। विंडमिल को रोटेट करती है जो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करता है। ये विंडमिल का पंखा ऐसे जोर जोर से घूमता है ना, इससे हम जनरेटर को घुमाते हैं, जनरेटर से टरबाइन घुमाते हैं और फिर बिजली को प्रोड्यूस कराते हैं। ठीक है ना। ये आप आगे चल के पढ़ेंगे, जब हम आपको अनकन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पढ़ेंगे तो वहाँ बिजली का प्रोडक्शन बताएँगे। क्लास टेंथ का चैप्टर तेरहवां सोर्सेज ऑफ एनर्जी, वहाँ भी आप पढ़ेंगे इसको। It helps in the movement of aeroplanes. मैंने आपको बताया था एरोप्लेन्स मूव करते हैं या बर्ड्स फ्लाई करती हैं, किसकी वजह से, किसकी बदौलत आपकी, just because of the air. ठीक है। It has no role in water cycle, ये बिल्कुल गलत है, इसका रोल है वाटर साइकिल के अंदर। एक मुझे बात बताओ, बादलों को इधर से उधर मूव कराने में किसका रोल है? अगर आपकी जब, आ, बारिश होगी तो जो मानसून है यानी जो बारिश है वो हर जगह पड़े, उसमें किसका योगदान है? वाटर का, ए, एयर का। ठीक है ना। तो air helps in the movement of clouds. और वो वाटर साइकिल का ही पार्ट हो जाएगा ना भाई, पानी बरसेगा, इवेपोरेट होगा, कंडेंस होगा, प्रेसिपिटेट होगा, फिर कलेक्ट होगा, हर डायरेक्शन से आएगा, ये उसी का पार्ट हो जाता है। ठीक है, आ जाओ। Mountaineers carry oxygen cylinders with them, यानी जो बड़े-बड़े पहाड़ों पे चढ़ने जाते हैं उनको माउंटेनियर्स कहते हैं। So they carry oxygen cylinders, वो अपने साथ ऑक्सीजन के सिलेंडर लेके जाते हैं। क्यों? There is no oxygen on high mountains, there is deficiency of oxygen on mountains at high altitude, oxygen is used for cooking, oxygen helps, uh, keeps them warm at the low temperature. तो देखो इसका रीजन क्या हो जाएगा। देखो जैसे जैसे तुम ऊपर जाते जाते हो, जैसे जैसे हम ऊपर जाएँगे तो हवा की जो डेंसिटी है वो क्या हो जाती है, कंसंट्रेशन जो है वो कम हो जाती है। जैसे जैसे ये हम नीचे से ऊपर जाते जाते हैं तो हवा की जो डेंसिटी है यानी जो जिस कंसंट्रेशन में वो प्रेजेंट है वो क्या होती जाती है, वो बेसिकली कम होती जाती है। जैसे जैसे आप हायर एल्टीट्यूड पे जाओगे तो हवा जो है वो कम होती जाएगी, इसीलिए जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं कि भैया सांस वांस ना अटक जाए, मर वर ना जाए, ऐसा ना हो कि सांस की कमी होगी, हाइपोक्सिया हो जाएगा, मर जाएँगे, इस वजह से ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। उसके बाद Usha took a lump of the dry soil in a, uh, gla-, uh, glass and added water to it till it was completely immersed. She observed bubbles coming out. The bubbles contain, अब बबूले निकलने लगेंगे अगर तुम मिट्टी के अंदर पानी डालोगे तो क्या हो जाएगा? इट शोज कि वो जो गैप्स थे वो हवा ने ऑक्यूपाई कर रखे थे। इतनी बेसिक सा सवाल है। The components of air which are harmful to the living beings, इनमें से कौन सा कंपोनेंट पूरी तरीके से, दोनों कंपोनेंट हार्मफुल है, both the components are harmful, तो जो इसमें से दोनों कंपोनेंट हार्मफुल है वो आपके क्या है, dust and smoke.
ठीक है, चलिए, Which of the following components of air is present in the largest amount in the atmosphere? सबसे ज्यादा अमाउंट में कौन सा प्रेजेंट है, जल्दी से बता देंगे फटाफट से। एक दो तीन, स्क्रीन पॉज करके आंसर करना है। नाइट्रोजन 78.08%, ठीक है। तो बेटा आई होप अब मैंने आपको मेजरली चीजें यहां पर डिटेल में पढ़ा दी, पूरा चैप्टर हमने कवर कर लिया है। इससे रिलेटेड जो एक्सपेरिमेंट्स हैं, जो भी सारे चैप्टर से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट्स हैं, धीरे धीरे उनके शॉर्ट्स आपके पास आएंगे। सारे वीडियोस को अच्छे से देखिए, हर एक्सपेरिमेंट शॉर्ट, हर लॉन्ग वीडियो, हर वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको अच्छे से देखिए। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम ये जो फ्री बैच है इसमें आपको मेजॉरिटी चीज़ें पढ़ा सकें। देखिए ये फ्री बैच है, वन शॉट है। जब आप स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज में आएंगे तो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज में आपको और मजा आएगा, जो बहुत ही जल्दी आपको मिलने वाले हैं। तो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज का पेडागॉजी फ्लो अलग होता है कि लेक्चर टू लेक्चर हम पढ़ रहे हैं, क्विजेस कर रहे हैं, है ना। ये वन शॉट में हमने मैक्सिमम कोशिश करी कि हम लोग मैक्सिमम कंटेंट बेहतरीन तरीके से आप तक पहुंचा सकें। तो आई होप आपको अच्छा लगा है, आपने एंजॉय किया है। तो नेक्स्ट क्लास तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Stay healthy, stay awesome and always say जय जय physics wallah, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।